एक अपने दंपत्ति का वो कहीं गाँव से काम करके लौट रहे थे अपने केंद्र पर तो पति पत्नी मोटरसाइकिल से तो उनको डाकुओं ने पकड़ा। बाद में महिला को छोड़ दिया, बहन को छोड़ दिया, उनको पुलिस वाले पकड़ के ले गए। कोई एक पीडब्ल्यूडी का काम चल रहा था, उनको लगा कि ये ठेकेदार है, इससे कुछ फिरौती मांगेंगे। जब बाद में ध्यान में आया कि दीनदयाल शोध संस्थान का कार्यकर्ता है तो डाकू ने कहा कि ये बहुत अच्छा बोले, तुम्हारे नाना के पास, नाना जी के पास बहुत पैसा है तो अब तुमको छुड़ाना होगा, तुम तो कार्यकर्ता हो तो नाना जी पैसा देंगे। उन्होंने कहा कि भाई नाना जी के पास पैसा है, नाना जी के पास पैसा कहाँ से आता है? नाना जी संघ के प्रचारक हैं, उनको प्रचारक मालूम नहीं। उन्होंने नाना जी ने नौकरी नहीं की, कोई परिवार नहीं बसाया, समाज से इकट्ठा करते, क्या करते हैं नाना जी? वो अपना मेच्योर्ड कार्यकर्ता था, परिपक्व। उसने कहा कि मेरे एक प्रश्न का आप उत्तर दीजिए, आप ये जो काम कर रहे हैं, मैं जानता हूँ कि आप मजबूरी में कर रहे हो ये काम, आप चाहोगे कि आपके बच्चे यही काम करें? सब चुप हो गए। चार छः की टोली थी, बोले नहीं, हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे हमारी बच्चे ये काम। तो बोले नाना जी यही काम कर रहे हैं, आने वाली पीढ़ी अपने मार्ग से भटके नहीं, सही मार्ग पर चले। तरुणों को सबसे पहले तो शिक्षा की दृष्टि से, रोजगार की दृष्टि से, स्वास्थ्य की दृष्टि से, पढ़ाई की दृष्टि से ये सारा काम कर रहे हैं नाना जी। फिर उनमें से कुछ दो चार लोग बोले नहीं, हम नाना जी से मिले हैं, नाना जी का जो चित्रकूट में निवास स्थान था सियाराम कुटी, हम वहाँ पर भी गए हैं। बोले आप जो कह रहे हो एक एक बात अक्षरशः सत्य है, बिल्कुल हम नहीं चाहते। और नाना जी तरुण पीढ़ी भटके नहीं, इस दृष्टि से ही काम कर रही, गलती से आप पकड़ में आ गए। और फिर वो कार्यकर्ता इतना अच्छा काम करने वाला था, पूरे समाज के लोग इकट्ठा हो गए। फिर आज शाम को ले गए थे, दूसरे दिन रखा, उन्होंने कहा कि भैया आप स्वास्थ्य को लेकर काम करते हो, हमारे लिए बताओ। तो उन्होंने कहा कि रोज आप सवेरे उठ के नहा धो के ब्रश मुखमार्जन करके सौ बार जोर जोर से ताली बजाइए। वो सब हंसे, बोले हम यहाँ जंगल में हैं, कहाँ ताली बजाएंगे, सब के सब ताली बजाएंगे तो पुलिस वाले तो हमको बिल्कुल घूमते घूम घूमते रहते हैं।
पुलिस वाले पकड़ लेंगे।
फिर तीसरे दिन सवेरे उनको छोड़ दिया, बोले अब आप निडर होके काम करिए, आपकी टोली को भी कहिए। कोई बोले नाना जी समाज शिल्पी दंपत्ति दीनदयाल शोध संस्थान के हम कार्यकर्ता हैं, अब किसी को डरने की ज़रूरत नहीं, हम तो गलती से आपको पकड़ लिया और उन्होंने छोड़ा।